आज की गेमिंग न्यूस के एपिसोड में आपको GTA 5, BGMI BAN, रशिया युक्रेयन की वज़े से गेमिंग पे इंपक्ट, Hitman Sniper and और भी काफी गेम्स की इंट्रस्टिंग न्यूस पता लगेगी तो एंट तक ज़रूर देखना, लाइक का बटन दबा देना, एंज आल भी सब्सक्राइब कर देना ऐसी गेमिंग से रिलेटिव वीडियोज देखने के लिए अब दो मॉबाइल गेम्स जिनके शायद आप बेस समरी से इंतजार कर रहे होंगे वो डीले हो गए है एंट इन गेम्स के नाम है एपेक्स देन्स मॉबाइल एंड बैटल फिल्ड मॉबाइल डीले का रीजन करेंट वर्ल्ड सिचुईशन बताई जा दिये एपेक्स देन्स मॉबाइल जो है वो 10 कंट्रीज में लाँच होने वाला था जिसमें भली इंडिया नहीं है पर इस डीले से ओवरल पूरी डिलीस टाइम लाइन ही आगे चली गई होगी अब गेम जो है वो वन वीक डिले हुआ है और सेवन्थ मार्च को आएगा मतलब मैं ये वीडियो फिफ्ट को बना रहा हूँ तो पता नहीं कि अब तक आया है या पर नहीं आया पर एक्सपेक्टेड है कि आ जाएगा उसी के साथ बैटल फील्ड मॉबाइल का क्लोज नाम निउस्टेट मोबाइल से बुलाओ वो गेम में एक बहुती मेजर चेंज आने वाला है मार्च 2022 अपडेट में डेवलपर्स ने सोचा है कि गेम के सारे वहिकल्स को नर्फ किया जाएगा जिसका मतलब है कि उनकी पावर कम की जाएगी क्राफ्टन ने बेसिकली नोटि कार थी जिसका सब्सक्राइब जादा यूज हो रहा था उसकी कम अवास की वज़ा से तब उसके वास भी बढ़ा दी जाएगी आप इन चेंजिस के बारे में क्या सोचते हो मुझे बता न अगमेंट्स में फिर हिटमन स्नाइपर दा शैडोस लाउंच हो गया है फॉर अब आप इसे फ्री में भी खेल सकते हो इसमें प्लियर्ड इंटर्नाशनल कॉंट्राक्स एजेंसी के एजेंट्स होते हैं और वो दुनिया भर में जाके टार्गेट्स को टेक डाउन करते हैं स्चोरी कुछ ऐसे है कि एजेंट 47 गायप हो गया है और इसलिए एक सीक्रेट इसमें आपको काफी सारी नई लोकेशन से देखने को मिलेंगी और साथ-साथ दो मोड्स भी है एक तो सिंपल स्चोरी मोड है जिसने आप स्चोरी में प्रोग्रेस करोगे और दूसरे PVP मोड जिसमें प्लियर्स एक दूसर से कंपीट करते हैं उन्हें अपनी रेपिटिश सर्वेस है जिसमें गूगल प्ले स्चोर के प्रीमियम एप्स एंड गेम्स का एकसेस मिल जाता है इसका प्राइस होका 99 पर मन्थ या फिर 8.99 पर इयर इससे आपको 1000 से भी जादा पेड़ गेम्स एंड एकसेस मिल जाएगा कुछ गेम्स की बात करूँ तो इस सर्वेस में वो हैं Terraria, Limbo, Stardew Valley and Mountain Valley 2 यह सब पेड़ गेम्स है जिनको अब अब फ्री में खेल सकते हो सब्स्रिप्शन की वज़ा से और अब अपनी सब्स्रिप्शन को पांच अलग फैमिली मेंबर्स को भी शेर कर सकते हो आपके इस पे क्या थोट्स मुझे बताना कमेंस में I think कि है पोज और बी कुछ इशूस को फिक्स किया गया है बहुत सारी चोटी मोटी चीज़े भी फिक्स की गई है और इस लिस्ट की एक एक चीज़ बताना तो बड़ा मुश्किल है आप देहीं जक्तियो स्क्रीन पर Rogue Company का एक popular game है for PC and last year August 2021 में उन्होंने reveal किया था कि इसका एक mobile version भी लाएंगे आप इसकी टेस्टिंग के लिए पार्ट ले सकते हो, sign up कर सकते हो Rockstar Games ने नई GTA 5 Expanded and Enhanced version के सारे features रिबील कर दिये हैं यह basically 15th March को release हो रही है अब Rockstar इसको GTA 5 Expanded and Enhanced के नाम से नहीं बोल रहा है बलकि सिर्फ GTA 5 बोल रहा है और PS5 पर haptic feedback मिलेगा प्लियर्स को, उनका कहन है कि इसमें population बढ़ाई गई है, vegetation बढ़ा दी है, shadows and lighting गो improve किया गया है और traffic की variety बढ़ाई है, GTA Online में नए tutorial mode आएगा और यह first 3 months के ले free भी रहेगा और लोग चाहें तो अपना सारा पुराना data भी transfer कर सकते हैं, इसी के साथ कुछ नए screenshot रिवील किये गए हैं गेम के, लोग March 8 से गेम को preload भी कर पाएंगे on Xbox Series, XS and PS5 और March 15 को तो यह release होई जाएगा, इसके physical version सप्रेल में आएंगे और उनका disc का जो cover होगा, उस पर जो लोगो यूस किया जाएगा वो leak हुआ है, मतलब देखने में बिल्कुल similar ही है, बस यह कि इसमें golden border आ गया है Free Fire को ban हुए महीना नहीं हुआ और यहां BGMI के ban की बाते उठ रही है, असाम के NGO है जिसका नाम है प्रहार और उनके इंडियन गवर्मेंट से अपील करी है कि BGMI को ban कर देना चाहिए, उनके according इसे उन 54 apps के साथ ही ban कर देना चाहिए था जो recently हुए है Reason उन्होंने ये दिया है कि Tencent Crafton के on paper second largest shareholder है, पर उनके according सचा है ये है कि Tencent के पास ही बहुत बड़ा controller Crafton का, जिस वज़े से ये एक तरह से Chinese app ही बन जाती है फिर इसके बाद हैतरबाद के एक advocate Mr. Anil Stevenson जंगर ने तिलंगाना की high code में PIL file करी है against BGMI, उनका भी same reason था कि Tencent का Crafton के उपर बहुत जादा control है पर Ministry of Electronics and IT ने response में कहा है कि BGMI और PUBG Mobile दो अलग app हैं, जी हाँ मैंने ये expected नहीं किया था कि ऐसा response आएगा पर IT Ministry के एक representative ने clear कर दिया है कि BGMI और PUBG Mobile ये दोनों अलग games हैं, दो अलग apps हैं, इनको एक मत समझो आगे उन्होंने ये भी लिखा है कि किसी app को ban करने का decision या फिर किसी computer software को ban करने का decision Government of India के पास होता है, उनके पास नहीं होता वैसे अगर ऐसे ही चलता रहा, और दूसरी companies के games भी ban होने लगे जिसमें Chinese company का share है तो भाई अब सूज भी नहीं सकता है, कितने games ban हो जाएंगे अगर कहूँगे तो games gossip पर इसके related एक वीडियो बना दूँगा अब बात करते है, Ukraine एंड रशे के बीचे जो हो रहा है उसका effect gaming पे और प्लीज मैं दो बाते पहले ही clear कर देना चाता हूँ एक तो ये topic बहुत ही जादा sensitive है प्लीज comment section में respectfully बात करना और डूसरा मैं gaming पर effect की बात करके इसमें हो रहा human loss को कम important नहीं दिखा रहा हूँ human loss इसमें सबसे बड़ी चीज है, लेकिन हमारा channel gaming के लिए है इसलिए यहाँ पर सिर्फ gaming की बात कर सकता हूँ मैं इसलिए वो अपने employees की safety उनकी priority बन गई है चौकर 2 और Metro series के developer GSC और 4A Games तो वहीं सही है इसलिए उनने तो game बनाने pause कर दिये हैं क्योंकि वो भी सही है अपनी जगा भाई कि पहले जान बचा लें तब ही तो game बनाएंगे देन बहुत सारी companies ने रशिया में games बेचने बन कर दियें जैसे कि EA and CD Project Red Microsoft ने Xbox के consoles और games बेचने बन कर दियें और PlayStation ने भी चुप चाप Gran Turismo 7 को slowly रशिया से हटा लिया EA ने FIFA Mobile, FIFA 22 और FIFA Online से रशियन teams और clubs को हटा दिये फिर World of Tanks game बनाने वाले studio वार्ड गेमिंग के creative director ने Facebook पे पोस डालते हुए रशिया को support किया था एंट इसलिए उन्हें company से निकाल दिया गया है मतलब हाँ अपने personal opinion को share करना कुछ गलत नहीं है पर big picture यह है कि वार्ड गेमिंग का office युक्रेयन में भी है 550 से भी जादा लोग फसे होंगे वो भी युक्रेयन की capital काईव में तो ऐसे टाइम पर अगर कोई senior बना इतना strong opinion देगा तो वो फसे हुए लोग समझेंगे कि company उनके against है इसलिए वार्ड गेमिंग ने आगया कर कहा कि वो creative director के thoughts पे agree नहीं करते वैसे और भी बहुत कुछ हुआ है अकर आप कहोगे तो इस topic में एक detail वीडियो बनाँगा और मैं other channel games gossip तो यही त्यार आज के gaming news के episode में I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगे तो like कर दो और चानल में subscribe कर दो अच्छी वीडियो देखने के लिए मिलूँ आपसे लिए वीडियो में तब तक के लिए ढटा बाई बाई